के 10 शहरों में करवाया है 18 साल से उपर के 2617 पुरुशों और महिलाओं से हमने सवाल पूछे ये सवाल महिलाओं की सुरक्षा और आजादी से जुड़े हुए हैं आज हम इसकडी में खुद के अंदर जातने की कोशिश करेंगे खुद को टटो लेंगे कि आखिर महिलाओं को लेकर खुद मीडिया और पत्रकारों की क्या सोच है महिलाओं के सिलसले में समाज को समविनचील बनाने में हमारी क्या कुछ भूमी का है और मेलाओं से जुड़े बुद्द को उठाने में, उनकी मुश्किले उजागर करने में, उनकी परिशानियों को दूर करने में आखिर मीरिया क्या भूमी का निभा रहा है इसे सिलसले में खास बाचीत करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजून है वरिश पत्रका नमीता भंडारे, जस्टिस वर्मा कमिटी को इन फाक्ट जिन लोगों ने सुझाव दिये हैं उनकी नमीता भी शामिल है और देहिंदू की ही वरिश पत्रका शालिनी सिंग भी इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में ही मौजूद है एंदबाद स्टूडियो में है रुजान खंबाटा आईटी प्रोफेशनल है और रसना की निर्देशक भी साथी दिल्ली में युवाओं की सोच हम तक पहुँचाएंगे हमारे सहयोगी साक्षी खना तो आप लोगों के पास जाने के पहले क्यों न एक नज़र डालेते हैं इस सर्वेक्शन के शुरुवाती नतीजों पर हमारे जो सर्वे हैं उसमें हमने लोगों से पूछा कि महिलाओं के खिलाफ अपराद में क्यों नहीं मिल पाता है इनसाफ इसमें 20 फीसेदी लोग नाकाम पुरिस और भरष्ट चार को जिम्यदार मानते हैं साथ फीसेदी लोगों का कहना है कि भरष्ट वकीलों की वज़े से इनसाफ नहीं मिलता कमजोर कानून को गुनेगार 17 फीसेदी रेस्पॉंडिंस करार देते हैं और कानून की धीमी प्रक्रिया को 16 फीसेदी जोकि ये सभी कारण गुनेगार है ऐसा 40 फीसेदी लोगों का कहना है हमें ये भी पूछा कि थाने में पुलिस के रवाईये के बात क्या आपने पुलिस के पास जाना बंद कर दिया 39 परसेंट 49 फीसेदी का कहना है कि हाँ जो की 42 फीसेदी ऐसा नहीं मानते और क्या ज्यादा महिला पुलिस कर्मियों से फर्क पड़ेगा मिजॉरिटी जो 70% रेस्पॉंडेंस है उनका कहना है कि हाँ इस से फर्क पड़ता है नमीता जस्टिस वर्मा कमिटी की अगर हम बात करें कमिशन की बात करें उन्होंने इनफाक्ट अपने रिपोर्ट को रिलीज करते वक्त रिपोर्ट में इस बात का जिक्र है कि काफी हद तक महिलाओं की जो परसेप्शन बनाई जाती है समाज में वो गलत अगर परसेप्शन बनता है उसके लिए बहुत सारे इंस्टिउशन जो जिम्हदार है मीडिया भी उसमें से एक है बिल्कुल मीडिया अगर आप टेलिविजिन अगर आप सिनिमा अगर आप सीरियल्स अगर आप सब कुछ देखें तो definitely मीडिया को आप नहीं इसमें से एक्स्क्लूट कर सकते हैं और खासकर के मीडिया में अगर मैं बात करूँ जॉर्नलिस्ट्स की अगर हम आज इंट्रोस्पेक्शन की बात कर रहे हैं तीवी की हो प्रिंट की हो उसमें आप ऐसा रोल देखती है नमिता जॉर्नलिस्म में देखें कोई एक साइस फिट सॉल वाला मामला तो है नहीं और मैं तो कहूंगी कि डिसेंबर 16 के हादसे के बाद जैसे जॉर्नलिस्ट और मीडिया ओगनाइजेशन ने जो काम किया है वो मुझे बहुत ही गल्ब से मैं बहुत बहुत खुश हूँ उस काम से उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है चाहे वो एजेंडा फॉर चेंज हो चाहे वो प्रिंट में देखें कितने कैंपेंज अभी तक आज दिन तक चले आ रहे हैं यह नहीं कि उन्होंने वो स्टॉरी कवर की सेंसेशनल स्टॉरी थी दो दिन बाद उनका अटेंशन पलट गया चाहे वो नरेंदर मोदी का एलेक्शन रिजल्ट बीच में आया हो चाहे इतने बड़े-बड़े न्यूज वैल्यू के जो स्टॉरी थे उन्होंने किसी बता को बिल्कुल डिस्ट्रैट नहीं हुए और वो स्टॉरी पे लगे रहे और इसमें मीडिया का बहुत ही अच्छा रोल रहा है शारी नी इसी सिलसिले में इन फाक्ट मैं सोशल मीडिया पर मुझे लोगों से डिक पाट्स भी मिल रहे थे कि आप लोग लगातार इस खबर को इतनी जादा कवरिज क्यों दे रहे हैं क्योंकि ये दिल्ली में हुआ है देश के दूसरे शहरों में जब इस तरह की घटनाए होती है तो मीडिया उनको या तो कवर नहीं करता या तो सस्टेन कवरिज जारी नहीं रखता है किस तरीके से जो है विमिन इशू पर आपको लगता है कि मीडिया के प्रोच को भी देखना चाहिए विमिन इशू इस अपरी कॉंपलेक्स मैटर और यह एक सोशल इशू है हमारा एक बहुत कॉंपलेक्स मल्टी लेड सोसाइटी है तो हमें we have to start at multiple levels my main issue is that media may have handled this particular episode very sensitively लेकिन आप अगर देखें मैंने financial journalism में बहुत काम किया है आप budget की stories देखें मतलब tax बढ़ रहा है किसी गाडी पे या कम हो रहा है and you have in a hard financial story, business story you'll have an irrelevant picture of a woman in revealing clothes so you know one has seen this also this in you know insensible sort of usage of visuals in hardcore business and financial news so I mean I think it starts at a very fundamental level you have to look at the individual who's working anywhere and I think workplace conduct the do's and don'ts of how women must be treated how they must be perceived have to be very well articulated we don't articulate कि do's and don'ts है क्या आप workplace का जिक्रे कर रही है रुजान in fact आप corporate जगत से भी नाता रखती है IT professional भी है महिलाओ के लिए अगर हम खास करके शालीन ने corporate जगत का भी जिक्रे किया financial ads and magazines की अगर बात करे क्या वहाँ पर जो corporate social responsibility है वो ज्यादा होनी चाहिए के कंपनियों की कि आप ज़्यादा संवेरें शील हो महिलाओं को लेकर मेरा सबसे पहले यह टेक है सबसे पहले जो आपका पेला question मीडिया के लिए था मीडिया के बहुत अच्छा काम किया मीडिया ने जिसके कारण में इतना फ्लायर अप हुआ है सेकर मुझे यह पॉइंट एकना है कि I would not say कि आप क्यों दल्ली है इसलिए आप इसको फ्लायर अप कर रहे हैं क्योंकि हमारे गुजरात में ऐसे cases हुए पिछले 16-20 days में 13 minor rape माइनर के रेप हुए और मीडिया ने इसको काफी फ्लायर अप किया और उसके पीछे काफी काम हो रहा है In fact, कल ही एक लड़की ने हमारे मेटरपोलिन कॉर्ट में सुसाइड की कोशिष की And it was quite flared up सारे मीडिया में गुजरात के मीडिया में हैदलाइज बनी इसलिए I would rather say Media is doing a very good point in there Secondly, अभ यह जो मैडम ने बताया के she is right कि अगर financials के financials दिखाना है ता आप लड़की को दिखाते हो But I would rather like to also put it in the other way around from a corporate side of you, which I always tell सबको के there is nothing wrong in flaunting your family. I am a believer that one should flaunt its family. हम हुमेन है, हम गरवा है, हम अभीमान है and we should flaunt it. अभ आपका जो point का corporate social responsibility के point of view से. के yes, in terms of corporate social responsibility, I would rather say के yes, lot of organizations in Gujarat are now being more what you call sensitive towards sexual harassment at workplace. In fact, government और उसमें तो वो, they are now having the sexual harassment committee and all that. So what I currently look at it or see के, हाँ, नहीं था या कम है, but currently we are moving in a positive direction in this respect and people are getting aware of and people are getting out of it. अगर आपने कि यह जो अभी जो अभी जली रेट केस बोलो. बिल्कुल जानी कि आप कहरी कि यह linked है, अगर आप नीडिया में इसको coverage भी दिखाते हैं, लोगों की responsibility बढ़ रही है. In fact, अगर next set of data पर भी हम नज़र डाले, जिसका शाली नी ने कहीं जिक्र भी किया था, हमने लोगों से पर जो crime shows हैं, उनसे क्या महिलाओं के प्रती हिंसा को बढ़ावा मिलता है, majority 64% दी लोगों को लगता है कि हाँ ऐसा होता है, या बलापकार के शिकार महिला पर जीवन भर के लिए दाग लग जाता है, 65% दी लोग ऐसा मानते हैं कि हाँ, वो एक stigma के तौर पर उससे दिखा जाने लगता है, और क्या यौन चूटर्ण के लिए महिलाओं ही जम्यदार हैं, 32% दी लोग हा कहते हैं, 60% दी लोग ना कहते हैं, इन फाक्ट रुजान आप ब्रेक के पहले कुछ कहना भी चाहरी थी और 60% दी लोग हाले कि यह कहते हैं कि महिलाओं जम्यदार नहीं हैं रेप के लिए, लेकिन 32% एक significant number है, अगर यह 32% में महिलाओं ज्यादा हैं हमारे respondents में, इन फाक्ट वो अगर कहते हैं कि महिलाओं ही ज्यादा जम्यदार हैं, इसे आप कैसे देखेंगी? See, I don't know आपने किस तरह का basis क्या था आपके question का, कि 32% लोग कह रहे कि हाँ महिला जम्यदार है, महिलाओं के चादे इसे पर बात करते हैं, जो पोशाक पेहनते हैं उसका असर परता हैं इसलिए वह जम्यदार होती हैं? नहीं एक्चली ये ये जो आपके जो 32% वे उन लोगो मैस होंगे आप गैरेंटीड बोलते हूं क्योंकि ये जो अपने नेता लोग बोलते हैं कि भाई ये पीपल गर्ल्स प्रोवोक्त मैंन तो कमान रेप देंप क्योंकि बिकास अप बता कि वेस्टन सोसाइटी मुझा ऐसा खास केना के यह हम फोर्षा नैसे वेस्टनाइस हम जो कपने पेंते है ऐसए जो भी नॉर्मल लड़कीयां कपने पेंते यह सब्सक्रों बोल जाता है तो कमेंग्लें कौई ऑप्टे ऊसेथा क्ल जो एक की नकीना हो राइत कर लोट देठा मौँ पहन नंतिन आतिनु ये मै मैंने खुद देखा है कि गार्डन में 4-5 बच्चे लड़के बैखते हैं और फिर सब मिलके मेर को पता नहीं चाहिए मोबाल पर क्या करते हैं और फिर पता चला कि लोग देखते हैं और फिर लोग अपना एक्सपेरिमेंट करने इस तरह करते हैं तो यह वेस्टिन कलते रहा और जैसा आपका दिमाग है आप यह रैक्ट करेंगे विजूल स्टिमिलस हो या शक्राइब करते हैं